Hello everyone, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले pancreatitis के बारे में। Pancreatitis का मतलब होता है पैनक्रियाज को सूजन आना। अब पैनक्रियाज क्या होता है, वो कहाँ होता है, उसको सूजन किस वजह से आती है, उसकी वजह से उस पेशेंट में क्या क्या साइंस और सिम्टम्स आते हैं, इसको किस तरह से डायग्नोज करते हैं और उसकी ट्रीटमेंट क्या होती है, इन सब बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पैनक्रियाज क्या होता है। तो पैनक्रियाज एक ऑर्गन है जो कि हमारे एब्डोमेन में होता है और उसका काम होता है इंसुलिन बनाना। इस इंसुलिन की वजह से हमारे बॉडी में हमेशा ग्लूकोज की लेवल एक प्रॉपर लेवल में रहती है। इसी के साथ साथ वो पर्सन जो भी खाना खाता है उस खाने के डाइजेशन के लिए जो एंजाइम्स रिक्वायर्ड होते हैं उन एंजाइम्स को भी सिंथेसाइज करने का काम ये ऑर्गन करता है। तो ये ऑर्गन हमारे एब्डोमेन में होता है और इसको पैनक्रियाज ऐसे बोलते हैं। तो जब भी कभी इस पैनक्रियाज को सूजन आती है तो इसको हम pancreatitis ऐसे बोलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि pancreatitis किस वजह से हो सकता है। तो pancreatitis होने के वजह से तो बहुत से कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर हम कुछ मेजर रीजंस की बात करें तो अगर कोई व्यक्ति लगातार बहुत दिनों तक, बहुत सालों तक अगर कोई व्यक्ति लगातार शराब पी रहा है तो एक्सेसिव अल्कोहल कंजप्शन की वजह से भी उस व्यक्ति में pancreatitis हो सकता है। इसी के साथ साथ कुछ पर्टिकुलर मेडिकेशंस लेना, इसी के साथ कोई मेजर एब्डोमिनल सर्जरी की हिस्ट्री होना, इसी के साथ साथ सिस्टिक फाइब्रोसिस होना, ये कुछ रीजंस होते हैं जिनकी वजह से उस पेशेंट में pancreatitis हो सकता है। इसी के साथ साथ गॉलस्टोन्स होना, हाई कैल्शियम लेवल होना, हाई ट्राइग्लिसराइड लेवल होना, किसी भी तरह का एब्डोमिनल इन्फेक्शन होना या फिर एब्डोमिनल इंजुरी होना, ये कुछ रीजंस है जिनकी वजह से उस पेशेंट में pancreatitis हो सकता है। इसी के साथ साथ जो लोग ओबेज होते हैं, जिनका बॉडी वेट काफ़ी ज़्यादा होता है, उन लोगों में भी pancreatitis हो सकता है। और ख़ास करके जो पैनक्रियाटिक कैंसर के पेशेंट होते हैं उनमें तो हमेशा pancreatitis रहता ही है। तो ये कुछ मेन रीज़न है जिनकी वजह से किसी भी व्यक्ति में pancreatitis हो सकता है। तो इसके बाद हम बात करेंगे कि pancreatitis के लक्षण क्या क्या होते हैं इसके बारे में। Pancreatitis की वजह से उस पेशेंट को पेट में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है और ये दर्द रेडिएटिंग टू बैक होता है, मतलब कि उस पेशेंट में एब्डोमेन के अपर साइड में दर्द महसूस होता है और वो दर्द वो पेशेंट अपने पीठ के पिछले हिस्से तक महसूस कर सकता है। इस तरह से उस पेशेंट के पेट में दर्द होना, इसके साथ साथ इस तरह का पेट दर्द उस पेशेंट के खाना खाने के बाद ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके बाद बुखार आना, पेशेंट का हार्ट रेट बढ़ जाना, वोमिटिंग होना, वोमिटिंग का सेंसेशन होना, इसी के साथ साथ पेट के ऊपर टेंडरनेस होना, मतलब अगर उस पेशेंट के पेट के ऊपर, एब्डोमेन के ऊपर अगर हम पालपेट करेंगे तो भी उस पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा दर्द महसूस होता है। Pancreatitis के पेशेंट में इसी के साथ साथ वेट लॉस भी देखा जाता है, मतलब कि अगर किसी पेशेंट में pancreatitis है तो उस पेशेंट का वजन पहले से काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। और अगर उस पेशेंट का स्टूल एग्जामिनेशन किया जाए तो उस पेशेंट के स्टूल में, मतलब कि लैट्रिन में फैटी मटेरियल काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। तो इसके बाद बात करेंगे pancreatitis के रिस्क फैक्टर्स के बारे में, मतलब किन लोगों को pancreatitis का सबसे ज़्यादा खतरा होता है इसके बारे में। तो सबसे पहले होते हैं अल्कोहलिक लोग, मतलब जिन लोगों को शराब की आदत है उन लोगों में pancreatitis होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है।
इसके साथ साथ स्मोकिंग, जिन लोगों को हमेशा सिगरेट स्मोकिंग करने की आदत होती है उन लोगों में भी pancreatitis होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर किसी व्यक्ति में pancreatitis की फैमिली हिस्ट्री है तो उस व्यक्ति में भी आगे जाकर के फ्यूचर में pancreatitis हो सकता है। और अगर इसी के साथ साथ जैसे हमने कुछ देर पहले बात की, अगर किसी व्यक्ति का बॉडी वेट काफ़ी ज़्यादा है तो भी उस व्यक्ति में फ्यूचर में pancreatitis हो सकता है। तो इसके बाद हम बात करेंगे कि pancreatitis को किस तरह से डायग्नोस करते हैं इसके बारे में। तो pancreatitis को डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले हम कुछ ब्लड टेस्ट कर सकते हैं। For example serum lipase, serum amylase, इस तरह के कुछ ब्लड टेस्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ उस पेशेंट का CT scan of the abdomen कर सकते हैं। इसके साथ साथ ultrasonography of the whole abdomen भी कर सकते हैं। उस पेशेंट में फैट लेवल्स को चेक करने के लिए उस पेशेंट का स्टूल एग्जामिनेशन भी किया जा सकता है। इसके साथ साथ MRI scan भी कर सकते हैं और इंडोस्कोपिक अल्ट्रासोनोग्राफी भी कर सकते हैं। तो ये कुछ प्रॉपर डायग्नोस्टिक टेक्निक्स है जिनका इस्तेमाल करके हम किसी भी व्यक्ति में, उस पेशेंट में pancreatitis है या फिर नहीं है, इस बात को तय कर सकते हैं और pancreatitis को डायग्नोस कर सकते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे pancreatitis के ट्रीटमेंट के बारे में। तो pancreatitis के ट्रीटमेंट करने के लिए सबसे पहले बेसिकली उस पेशेंट को 2 से 3 दिन के लिए फास्टिंग करने के लिए कहा जाता है। अगर वो व्यक्ति 2 से 3 दिन फास्टिंग करता है तो उसके वजह से उस पेशेंट के पैनक्रियाज को काफ़ी आराम मिलता है। इसके वजह से भी उस पेशेंट में साइंस और सिम्टम्स कम होने में मदद मिलती है। इसके साथ साथ उस पेशेंट को दर्द कम करने के लिए कुछ एनाल्जेसिक और पेन रिलीविंग मेडिकेशंस दिए जाते हैं, कुछ आईवी फ्लूइड्स भी दिए जाते हैं। आईवी फ्लूइड्स देने के बाद भी उस पेशेंट का पेट दर्द काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। अगर किसी पेशेंट में गॉलस्टोन्स है और गॉलस्टोन्स की वजह से बाइल डक्ट ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है तो फिर उस पेशेंट में बाइल डक्ट ऑब्स्ट्रक्शन को दूर करने के लिए कुछ प्रोसीजर्स भी किए जाते हैं। इसके बाद pancreatitis से रिकवर करने के लिए उस पेशेंट में गॉल ब्लैडर की सर्जरी भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ पेशेंट के अनुसार, मतलब क्या सिचुएशन है इसके ऊपर इस बात को डिसाइड किया जाता है। किसी किसी पेशेंट में गॉल ब्लैडर की सर्जरी भी करनी पड़ती है, किसी किसी पेशेंट में पैनक्रियाज की सर्जरी भी करनी पड़ती है। अगर किसी पेशेंट में एक्सेसिव अल्कोहल ड्रिंकिंग की वजह से pancreatitis हुआ है तो फिर उस पेशेंट को अल्कोहल छुड़ाने के लिए, मतलब शराब छुड़ाने के लिए कोशिश की जाती है। उसके लिए उस पेशेंट को प्रॉपर कंसल्टिंग किया जाता है, उस पेशेंट को कुछ मेडिकेशंस भी दिए जाते हैं ताकि उस पेशेंट का अल्कोहल डिपेंडेंस कम हो सके। इसके बाद उस पेशेंट के डाइट में, मतलब कि खाने में कुछ चेंजेस भी किए जाते हैं, जैसे कि उस पेशेंट को खाने में कुछ फैटी चीज़ें, कुछ ऑयली चीज़ें नहीं खाने दिए जाते हैं, क्योंकि उस पेशेंट में जबकि pancreatitis होता है तो उस व्यक्ति के pancreatitis की वजह से पहले ही वो व्यक्ति ठीक से फैट को डाइजेस्ट नहीं कर पाता। अगर इसके अंदर वो पेशेंट और भी ज़्यादा कुछ फैटी चीज़ें खाता है जिनके वजह से उस पेशेंट के बॉडी में काफ़ी ज़्यादा फैट जा रहा है, तो इसकी वजह से उस पेशेंट की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है, कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। इसके लिए उस पेशेंट को डाइट में ऑयली चीज़ें, स्पाइसी चीज़ें, इसी के साथ साथ जिन चीज़ों के खाने के वजह से उस पेशेंट में फैट लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है तो इस तरह के जो फैटी मील्स होते हैं उस पेशेंट को अवॉइड करने के लिए कहे जाते हैं। इसी के साथ साथ जिस भी खाने में फैट कंटेंट नहीं है इस तरह का खाना उस पेशेंट को दिया जाता है। जबकि उस व्यक्ति में pancreatitis हो चुका है तो फिर उस व्यक्ति में उस व्यक्ति का जो पैनक्रियाज है वो ठीक से डाइजेस्टिव एंजाइम्स को तैयार नहीं कर पाता, इसके वजह से उस व्यक्ति में डाइजेशन में भी प्रॉब्लम आने लगती है। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए उस पेशेंट में कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स के सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं, जिनको कि हम पैनक्रियाटिक डाइजेस्टिव एंजाइम्स ऐसे भी कहते हैं, जिनके वजह से उस व्यक्ति के डाइजेशन में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। तो आज हमने इस वीडियो में शॉर्ट में बात की pancreatitis के बारे में। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। और अगर आपको इस वीडियो से कोई नॉलेज मिले तो इस वीडियो को एक लाइक करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते जाते सब्सक्राइब भी करें। और इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।